नमस्कार दोस्तों, मैं अंशु वर्मा आप सभी का एक बार फिर से हमारे competition community परिवार की तरफ से स्वागत करता हूं। आज मैं आपके समक्ष हमारे फास्ट ट्रैक रिवीजन इनिशिएटिव के अंतर्गत time and work, pipe and cistern और उसके साथ साथ वर्क एंड वेजेस के कई अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ आया हूं। चलिए टॉपिक्स की ओर देखते हैं। सबसे पहले टाइम एंड वर्क टॉपिक देखते हैं। टाइम एंड वर्क टॉपिक अपने नाम के अनुसार है। टाइम मतलब समय, वर्क मतलब कार्य। तो इसका मतलब ये है कि कोई भी वर्क है, मान लीजिए ये वर्क है, इसको पूरा करने में समय लगेगा, वो दिन के फॉर्म में भी हो सकता है, आवर के फॉर्म में भी हो सकता है। हाँ, वर्क को कंप्लीट करने में दिन लग रहा है वो तो ठीक है, लेकिन वर्क कंप्लीट करने वाला भी तो चाहिए। मैन हो, वुमेन हो, मशीनरी आइटम हो, कुछ भी हो सकता है। अभी एक बात बताइए कि अगर मान लीजिए मुझे एक रूम कंस्ट्रक्ट करना करवाना था खुद का, तो मैंने एक आदमी को इंट्रोड्यूस किया, उसने बोला मुझे दस दिन लग रहे हैं, ये काम पूरा करने में दस दिन लग जाएंगे। तो मैंने सोचा मुझे तो बहुत जल्दी चाहिए ये रूम का कंस्ट्रक्शन, अब क्या करूं। अब मैंने ये किया कि मैंने उस आदमी के एफिशिएंसी के ही बराबर एक और आदमी को उस काम में इंट्रोड्यूस कर दिया कि भाई अब तुम अकेले नहीं हो, अब तुम दो हो, अब बताओ कितने दिन लगेंगे। वो जो दस दिन लगते थे अब उसमें क्या फ़र्क पड़ेगा, उसमें ये फ़र्क पड़ेगा कि ये दस दिन अब क्या हो जाएंगे, पाँच दिन हो जाएंगे। अब यहाँ से हम एक बात देख सकते हैं कि भाई आदमी का इंट्रोडक्शन मैंने एक आदमी और इंट्रोड्यूस करता हूँ तो ये पाँच दिन भी कम हो जाएंगे। इसका मतलब ये है कि भाई ये बढ़ रहा था तो ये घट गया, जितना मैन बढ़ाते गया उतना डे घटते गया। तो इसके इसका मतलब क्या है कि इनके बीच जो रिलेशनशिप है वो क्या है, इन्वर्स है, इन्वर्स रिलेशन है। इसका मतलब क्या है कि M one is equal to one upon D one है। अगर मान लीजिए इसी क्वेश्चन का एक और पार्ट आ जाए जिसमें ये कहा जाए कि एक अलग ग्रुप ऑफ मैन है और वो एक अलग डेज लेते हैं, तो क्या बनेगा फॉर्मूला। ये बनेगा कि भाई वर्क तो सेम था, इक्वल वर्क था, M one by M two is equal D two by D one. Work equal था इसलिए मैं यहाँ पे इक्वेट कर सकता हूँ कि भाई एम वन को यही काम, मान लीजिए यही काम करने में एम वन को डी वन डेज लग रहा है, भाई ये काम कम करने में एम वन को डी वन डेज लग रहा है, और यही काम पूरा करने में अगर इक्वल काम करने में मैं एम टू को बुलाऊं तो उसको डी टू डेज लग रहा है, तो मैं मैन मैन को एक साथ ले लूँ, M one M one by M two is equal to D two by D one हो जाएगा, है ना। ये एक फॉर्मूला यहाँ से जनरेट होता है और पूरा टॉपिक इसी फॉर्मूला पे कहीं ना कहीं बेस्ड होता है। एक और बात है, एक बात और ये है कि यहाँ से आप एक चीज़ देखिए कि मैन के बढ़ने से वर्क बढ़ रहा है तभी तो डेज कम हो रहा है, वर्क बढ़ रहा है, तो इनके बीच क्या रिलेशन है, डायरेक्ट रिलेशन है, है ना। जितना मैन आप बढ़ाइएगा उतना वर्क बढ़ेगा, ठीक। इसका भी यूज़ कहीं ना कहीं आगे चल के प्रश्नों में होगा। प्रश्न देखते हैं, नौ व्यक्ति किसी कार्य को पैंतीस दिन में पूर्ण करते हैं तो सात व्यक्ति उसी कार्य को कितने दिन में पूर्ण करेंगे। देखिए एक ही कार्य है, ये एक ही कार्य है, मान लीजिए ये कोई वर्क है, कार्य है, इसको पूर्ण करने में नौ व्यक्ति को पैंतीस दिन लग जाते हैं, तो इसी कार्य को, इक्वल कार्य को सात व्यक्ति को करने में कितने दिन लगेंगे, ये हमसे पूछा गया। मैंने बोला कि एक्स लिखिए, वाई लिखिए, कुछ भी लिखिए, है ना, कितने दिन लगेंगे। अब देखिए फॉर्मूला पे आइए, है ना, ये इसका दिन है, ये इसके इन्वर्स में जाएगा, ये इसका दिन इसके इन्वर्स में जाएगा। तो फॉर्मूला क्या है हमारा, फॉर्मूला तो ये है ना, M one by M two is equal to D two by D one, simple सा फॉर्मूला है। अब इसके साथ जब हम आगे बढ़ते हैं तो एम वन के जगह नाइन पुट कर देते हैं, एम टू की जगह सेवन पुट कर देते हैं। अब देखिए ऊपर देखिए डी टू हमें निकालना है, एक्स मान लीजिए, वाई मान लीजिए, या फिर डे मान लीजिए, कुछ भी मान लीजिए, है ना। एक्स दिन कितना होगा, नीचे कितना दिन दिया, थर्टी फाइव दिन है, इसका दिन थर्टी फाइव दिया था, इन्वर्स। अब देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, आपको आंसर आ जाएगा। लेकिन क्रॉस मल्टीप्लाई का एक स्टेप कम करना है तो एक और चीज़ कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए समानुपात है और अंश हर दोनों वैल्यू दिया है, इसका एक अंश नहीं दिया, हर दिया है। यहाँ पे ये चीज़ किया जाता है, जहाँ पे समानुपात के बाद दो वैल्यू दी जाती है इसको कोरिलेट कर दीजिए। सात से पैंतीस की ओर जाने में गुणा पाँच लगता है, तो नौ से एक्स की ओर जाने में भी गुणा पाँच लगेगा और आपको उत्तर मिल जाएगा पैंतालीस दिन। ये उत्तर है आपका। देखते हैं, ए किसी कार्य को पंद्रह दिन में, बी बीस दिन में तथा सी उसी कार्य को तीस दिन में पूर्ण करता है। ए बी और सी उसी कार्य को कितने दिन में पूर्ण करेंगे। देखिए ये जो प्रश्न है इसमें ए अकेला एक कार्य को पंद्रह दिन फिफ्टीन डेज में पूरा करता है, बी बीस दिन में twenty days, C thirty days तीस दिन में। अब कहा है कि तीनों मिलकर, मिलकर मतलब कि जुड़कर, जुड़कर कितने दिन में पूरा करेंगे। अब देखिए ऐसे क्वेश्चंस में जहाँ तीन अलग अलग व्यक्ति हैं, उनको अलग अलग दिन लग रहा है, हमको एक काम को डिसाइड करना होता है। काम क्या होता है, आ, काम जो होगा वो न्यूमेरिकल फॉर्म में होगा, सांख्यिकी रूप में होगा, क्योंकि हम लोग हम लोग का टॉपिक न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड है तो ये तो संख्या के रूप में होगा। एक काम डिसाइड करके बताइए यहाँ पे काम कितना होगा। काम आप एक ऐसा अंक लीजिए जो कि ये तीन अंक का एल सी एम हो, लोएस्ट कॉमन मल्टीपल। अभी तीन अंक का एल सी एम क्या होगा, पंद्रह बीस तीस का आप इस तरीके से निकाल लेंगे तो आपको निकल जाएगा। अब देखिए आप इस तरीके से निकालते होंगे, मेरा तरीका कुछ इस तरीके का है कि मैं जो अंक सबसे बड़ा होता है उसका तीन चार गुणनखंड लिख देता हूँ, तीस साठ नब्बे एक सौ बीस। अब मैं ये देखता हूँ कि ये दोनों के टेबल में पहला नंबर आएगा, आ, नहीं आ रहा है, पंद्रह के टेबल में तो आ रहा है, बीस के में नहीं आ रहा, तो कट किया। अब साठ पे आया, अब पंद्रह के टेबल में साठ आता है, आता है, बीस के टेबल में साठ आता है, आता है, तो साठ मेरा एल सी एम हो गया। टोटल वर्क मैंने डिसाइड करके साठ बोल दिया, पहला स्टेप मेरा हो गया। अब मैं ये देखूंगा कि भाई ये जो पंद्रह दिन लगाता है काम को पूरा करने में, वो एक दिन में कितना करता होगा जब पंद्रह दिन में पूरा करता है। मैं साठ को पंद्रह से डिवाइड कर चार काम आ गया। अब एक दिन में चार करता होगा तो पंद्रह दिन लगते होंगे तो साठ पूरे हो जाते होंगे। अब इसके बाद मैं ये देखूंगा कि भाई बी एक दिन में कितना करता है, बी बीस दिन में पूरा करता है तो एक दिन में तीन करता होगा। सी एक दिन में कितना करता है, पूरा तीस दिन में करता है तो एक दिन में दो करता होगा। अब मैं इसके बाद ये देखूंगा कि भाई ए तो चार कर लेता है, बी तीन कर लेता है, सी दो कर लेता है, मतलब कुल मिला के नौ काम हो जाते हैं। अब नौ काम एक दिन में हो जा रहे हैं, ए बी सी का एक दिन का काम नौ है, नौ काम एक दिन में हो जा रहे हैं, तो साठ काम कितने दिन में होंगे? साठ काम होने में साठ काम होने में साठ बटा नौ दिन लगेगा। अब साठ बटा नौ दिन लगेगा। इसको और सिंप्लीफाई करने के लिए हम लोग तीन से कैंसिल करेंगे तो यहाँ बीस आएगा या तीन आएगा। इसको फ्रैक्शनल फॉर्म में लिखने के लिए हम यहाँ से डिवाइड करेंगे, तीन छक्के अठारह आएगा, रिमाइंडर में दो बचेगा, तो छः दो बटा तीन दिन होगा। पहला स्टेप काम को एल सी एम लेकर डिसाइड कीजिए। दूसरा स्टेप एक एक दिन का कार्य लिखिए। तीसरा स्टेप जो निकालना है, अगर मान लीजिए यहाँ बी नहीं दिया होता, यहाँ अगर ये दिया होता और ये निकालने कहता तो भी निकलता, कुछ भी देगा हम निकाल पाएंगे। हमारा रूल ये है कि जिसका दिन निकालना, जैसे यहाँ A plus B plus C का निकाला था, यहाँ आपने दिन लिखा, जितना वर्क है टोटल वर्क जितना था साठ था तो total work divided by A plus B plus C का एक दिन का काम, जिसे वन डे वर्क कहते हैं, कीजिए, आपको उत्तर मिल जाएगा। अगले प्रश्न में देखेंगे। प्रश्न देखते हैं, ए किसी कार्य को चालीस दिन में पूर्ण करता है, बी की सहायता से वह कार्य आठ दिन में पूर्ण होता है, बी उस कार्य को अकेले कितने दिन में पूर्ण करेगा? ए कितने दिन में करता था? चालीस दिन में। बी की सहायता मतलब बी से जुड़ गया, अब कितने दिन में काम पूरा हो रहा? अब मात्र आठ दिन में। अब इसके बाद पूछा क्या है? पूछा यह है कि बी अकेला कितने दिन में करेगा। आप यहाँ पे बी लिख दीजिए, इसका डेज मालूम नहीं है हम लोग को। अब देखिए चालीस दिन में करता था, आठ दिन में करता था। सबसे पहला स्टेप टोटल वर्क डिसाइड कीजिए। चालीस और आठ का एल सी एम कितना होगा? चालीस होगा। चालीस यहाँ लिख दीजिए, ये टोटल वर्क है, कुल कार्य। हिंदी में क्या लिखेंगे? कुल कार्य। अब देखिए ये अगर चालीस दिन में चालीस काम करता है तो इसका मतलब एक दिन में एक कार्य। ये आठ दिन में चालीस कार्य करता है तो एक दिन में पांच कार्य। भाई ए एक दिन में एक कार्य करता है और ए प्लस बी एक दिन में पांच कार्य करता है तो बी कितना करता होगा? चार करता होगा। बी तो चार करता है एक दिन में काम। अब पूछ रहा है कि बी अकेला कितने दिन में कार्य को पूर्ण करेगा। काम चालीस है और बी का एक दिन का काम चार है, तो कितना दिन आ गया? दस दिन आ गया उत्तर। प्रश्न देखते हैं, ए किसी कार्य को दस दिन में, बी पंद्रह दिन में तथा सी की सहायता से वे दोनों तीन दिन में पूर्ण कर लेते हैं। सी उस कार्य को अकेला कितने दिन कितने दिन में पूर्ण करेगा? ए कितना दिन में करता है? दस दिन में करता है। उसके बाद बी बी पंद्रह दिन में। उसके बाद सी की सहायता से दोनों, मतलब ए और बी किसकी सहायता से? सी की सहायता से कितना दिन में कर ले रहे हैं? मात्र तीन दिन में। अब पूछा क्या है कि सी अकेला कितने दिन में करेगा, अभी बताएंगे। अब बताइए ये तीनों का एल सी एम क्या होगा, जिसे हम टोटल वर्क कहेंगे, दस पंद्रह और तीन का। देखिए तीन दस पंद्रह, पंद्रह तीस पैंतालीस साठ, तीन के टेबल में आता है, इसके टेबल नहीं आता, हाँ दस के टेबल में ये आता है, तीन के टेबल में आता है, तीस हो गया फिर, है ना। टोटल वर्क तीस बता दिए हम, ये टोटल वर्क मतलब कि कुल कार्य हो गया। अब देखिए कुल कार्य जो है वो तीस है, अब तीस है और ये दस दिन में तीस काम करता है, इसका मतलब एक दिन में कितना करता होगा, तीन करता होगा। बी एक दिन में कितना करता होगा, दो करता होगा। ए बी और सी एक दिन में कितना करते होंगे, दस करते होंगे। भाई ए जब तीन करता है, बी जब दो करता है और ये तीनों मिलके दस करते हैं, यहाँ तो पाँच ही हो रहा है, यहाँ दस हो रहा है, इसका मतलब सी का कितना होगा, एक दिन का काम पाँच होगा, सी का पाँच आ गया। और टोटल कार्य वो अकेला कितने दिन में करेगा, जब तीस काम है और एक दिन का काम पाँच है तो इसका मतलब है कि वो एक दिन का काम कितने दिन में करेगा, छः दिन में करेगा। अगला प्रश्न देखते हैं। ए किसी कार्य को दस दिन में, बी पंद्रह दिन में तथा सी बीस दिन में पूर्ण करता है। ए बी और सी मिलकर दो दिन तक कार्य करते हैं, तब सी कार्य छोड़कर चले जाता है। फिर ए और बी मिलकर दो दिन कार्य करते हैं, तब ए कार्य छोड़कर चला जाता है। बचे हुए कार्य को बी कितने दिन में समाप्त करेगा। देखिए ये जो प्रश्न है ये पिछला प्रश्न का एक इम्प्रोवाइज क्वेश्चन इम्प्रोवाइज प्रश्न है। इसमें आप ध्यान दीजिएगा करना क्या है। पहला जो हमारा जो फॉर्मेट रहता है सेम रहता है, जो कैलकुलेशंस रहेगा total work one day work का वो सेम रहेगा। ये ए दस दिन में ten days, fifteen days, then twenty days. हाँ, टोटल वर्क डिसाइड करके बताइए, दस पंद्रह बीस कैल्शियम कितना होगा, साठ होगा। यहाँ तक ठीक है, ये टोटल वर्क हो गया जिसे हम कहते हैं कुल कार्य। इसके बाद ए अगर दस दिन में साठ काम करता है तो एक दिन में छः करता होगा, बी पंद्रह दिन में साठ तो एक दिन में चार, सी बीस दिन में साठ एक दिन में तीन। इसके बाद क्वेश्चन क्या है, अब जो क्वेश्चन के पैटर्न में आते हैं, क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक एक करके साथी दो साथी छोड़ रहे। आप ऐसे क्वेश्चन में एक लाइन खींचिए और इस लाइन को जो है हमारा साठ काम डिसाइड करके साइड में लिख दीजिए, साठ यूनिट इकाई आप लिख सकते हैं, है ना। अब देखिए एक एक करके लिखेंगे। ए बी और सी तीनों मिलकर कितने दिन तक काम किए, तीनों मिलके दो दिन तक किए, दो दिन किए। ए बी और सी का एक दिन का काम कितना था, एक दिन का काम तीनों का छः चार दस तीन तेरह है, तो तेरह, एक दिन में तेरह तो दो दिन में छब्बीस काम किए, तो यहाँ तक हुआ छब्बीस काम। अब कौन सा साथी छोड़कर चला गया, आ, सी, सी काम छोड़ के चला गया। अब इसके बाद ए और बी दोनों मिलके कितना दिन तक किए, दो दिन किए। ए और बी दोनों दोनों का एक दिन का काम कितना है, एक दिन का काम इनका छः चार दस, और दो दिन के मतलब गुणा दो बीस काम के, तो मतलब अब बीस काम हो चुका है। साठ काम में छब्बीस हो चुका है, इसके बाद यहाँ बीस भी हो चुका है, मतलब छियालीस काम हो चुका है। तो कितना बचा, साठ में से आप छियालीस को जोड़ के साठ में से अगर घटाएंगे तो चौदह काम बचा हुआ है, चौदह काम बचा हुआ है। अगला साथी ए भी चला गया, तो इसके बाद क्या होगा, काम करना पड़ेगा बी को, और बी कितना दिन लेगा ये हमें पता नहीं है, लेकिन बी का जो एक दिन का काम है ये हमें पता है। कितना होता है एक दिन का काम बी का, चार। एक दिन का काम उसका चार है और काम करना कितना है चौदह। तो हमें पता चल जाएगा दिन कितने लगे बी को बचे हुए कार्य करने में, चौदह बटा चार। सिंप्लीफाई कीजिए, दो से इसको डिवाइड कीजिए, दो दूनी चार, दो सत्ते चौदह। इसको फ्रैक्शनल फॉर्म में लिखिए प्रॉपर रूप में, दो डिवाइड कीजिएगा तो दो तीन छः, एक रिमाइंडर बचा हुआ, तो कुल मिला के तीन एक बटा दो दिन आपको उत्तर मिलेगा। प्रश्न देखते हैं, नौ व्यक्ति किसी कार्य को इक्कीस दिन में आठ घंटे रोजाना कार्य करके पूर्ण करते हैं, कितनी महिलाएं उसी कार्य को सात दिन और आठ घंटे रोजाना कार्य करके पूर्ण करेंगे? अगर व्यक्ति की कार्य क्षमता महिलाओं से तिगुनी है। देखिए सबसे पहले ये समझ लीजिए कि दोनों जो करने वाले हैं वो काम बराबर है। अगर मान के चले, अगर हम विजुलाइज करते हैं कि काम जो है एक एक कमरा कंस्ट्रक्ट करना है, एक बड़ा सा हॉल कंस्ट्रक्ट करना है, इसको करने में कितने व्यक्ति लगे? नौ व्यक्ति, नाइन मैन। अब नाइन मैन लग रहे हैं तो इनको दिन भी लगेगा, इनको दिन लगा इक्कीस दिन, ट्वेंटी वन डेज, ठीक है। मैन मतलब व्यक्ति, दिन डेज। इसके बाद यहाँ तक तो ठीक था, इसके बाद आवर्स का भी इंट्रोडक्शन है, घंटे कितने लगे? Eight hours. यहाँ तक तो ठीक था। फिर अगले पार्ट में जाते हैं, अगला पार्ट कहता है वर्क जो है इक्वल है, इसको पूरा करने में, इस कार्य को पूरा करने में आ, कितने कितनी महिलाओं की आवश्यकता होगी, महिलाएं कितनी, इसलिए एक्स लगा दिए, उनको दिन सात दिन लग रहा है तो सेवन डी लिख दिए, और उसके बाद कह रहा है कि एट घंटे रोजाना काम कर रहा है। यहाँ तक भी बात ठीक थी। इसके बाद जो है अगला पार्ट में ये लिखा है पूर्ण विराम के बाद कि अगर व्यक्ति की कार्य क्षमता महिला से तिगुनी है, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि व्यक्ति की कार्य क्षमता अगर एक महिला को काम करने पे लगाइएगा तो तिगुना कार्य क्षमता मतलब थ्री टाइम्स मैन का जो है एफिशिएंसी रहेगा। तो कुल मिला के यहाँ पे इंट्रोडक्शन आ गया कार्य क्षमता का, जिसमें कि एक महिला से तिगुना काम पुरुष करता है। ये जो पैटर्न है क्वेश्चन का, इसको कहते हैं समान कार्य के क्वेश्चन। इसमें आपको कार्य समान मिलेगा, आपको एक साइड में एम वन मतलब व्यक्तियों की संख्या into D one into H one into E one लिखना है, और कार्य एक ही है इसीलिए इक्वल दे के अगले साइड में एक अलग group M two D two H two, इस ग्रुप में महिलाएं भी हो सकती है, एम टू लिखने का मतलब मैन ही नहीं होता, एक अलग ग्रुप है, M two D two H two E two लिखना है। एम मतलब व्यक्ति होगा जो दिन लेगा, डी डी मतलब दिन होगा, आवर मतलब घंटे होंगे, ई मतलब कार्य क्षमता होगा, एफिशिएंसी जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं।
अब इस फॉर्मूले में हम क्वेश्चन को फिट कर दिए हैं। अब हम वैल्यू देखेंगे। सात से इक्कीस को काटिए, सात तिया इक्कीस। अब आगे देखिए आठ और आठ को काट लीजिए। अब यहाँ पे क्या बचा है, यहाँ पे नौ एक संख्या बची है, तीन एक संख्या और तीन एक संख्या, नौ तिया सत्ताईस तिया इक्यासी, तो आप यहाँ इक्यासी लिख लीजिए। यहाँ महिलाओं की संख्या के लिए x जो हमने माना था वो लिख लीजिए। एफिशिएंसी वन ही वन इंटू एक्स की वैल्यू तो x ही होगी। इसका मतलब है कि इक्यासी महिलाएं जो है उत्तर होगा। प्रश्न देखते हैं, तीस व्यक्ति चार सौ अस्सी कुर्सियां पंद्रह दिन में बना लेते हैं, कितनी कुर्सियां दस व्यक्ति छह दिन में बना लेंगे? तीस व्यक्ति कितनी कुर्सियां, ऐसे कुर्सियां कितनी हैं, चार सौ अस्सी कुर्सियां तीस व्यक्ति मतलब तीस मैन कितने दिन में बना लेते हैं, पंद्रह दिन में। अब पूछा ये गया है कि कितनी कुर्सियां, कुर्सियों की संख्या हमें पता नहीं है, निकालनी है। कितनी कुर्सियां, कितने व्यक्ति, दस व्यक्ति कितने दिन में, छह दिन में बना पाएंगे। देखिए इस प्रश्न में आप ये चीज़ देखिए कि इसमें जो वर्क है वो डिफरेंट है, डिफरेंट है। इसमें चार सौ अस्सी कुर्सियां, इसमें चार सौ अस्सी कुर्सियां नहीं होगी, उससे कम या ज़्यादा होगी कैलकुलेट करने पे। तो ये जो टाइप है ये डिफरेंट वर्क टाइप है, डिफरेंट वर्क टाइप। इसमें इसको इंग्लिश में, हिंदी में क्या कहेंगे, अलग कार्य। इसमें हमको सिंपली ये फॉर्मूला यूज़ करना होता है कि जो पहला वर्क है W one upon M one D one H one E one, जो पिछला प्रश्न में जो था वही एग्जैक्टली वही लिखिएगा, लेकिन ये डब्ल्यू वन के अपॉन में आएगा क्योंकि ये काम दूसरा है, is equal to W two divided by M two D two H two E two. यहाँ पे वैल्यू क्या दिया हुआ है पुट करते हैं। देखिए डब्ल्यू वन के जगह पे चार सौ अस्सी कुर्सियाँ डिवाइडेड बाई एम वन के जगह पे तीस मैन और डी वन के जगह में पंद्रह दिन। यहाँ ना आवर दिया ना एफिशिएंसी दिया है, ये दो टर्म दिया है, दोनों टर्म लिख लेते हैं, थर्टी इंटू फिफ्टीन। अब जो दूसरा ग्रुप है वो कितनी कुर्सियाँ बनाएगा ये पूछा गया है। हमें कुर्सियाँ कुर्सियों की संख्या नहीं पता है तो हमने x लिख दिया, x divided by man कितना है दस मैन, तो यहाँ दस, दिन कितना है छः। ना तो यहाँ घंटा बताया गया ना एफिशिएंसी बताई गई, हमें इस वैल्यू को यूज़ करके बनाना है। देखिए जीरो से जीरो कैंसिल, थ्री वन जा थ्री, थ्री सिक्सटीन जा फोर्टी एट, ठीक है। अब आगे देखिए यहाँ पे सोलह नंबर बचा हुआ है, यहाँ पंद्रह नंबर बचा हुआ है, यहाँ दस और छः बचा हुआ है। पाँच से कैंसिल कीजिए, पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूनी दस। अब तीन बचा है, दो बचा है और फिर छः बचा है। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिएगा तो यहाँ छः दूनी बारह बचा हुआ है और आ, तीन बचा है, तीन को कैंसिल कीजिए, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स। अब यहाँ दो और दो चार बचा हुआ है। सोलह से क्रॉस मल्टीप्लाई होगा फोर, तो कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर। तो कुर्सियाँ कितनी बनेगी, चौंसठ कुर्सियाँ। देखते हैं छः व्यक्ति और आठ लड़के किसी कार्य को दस दिन में पूर्ण कर लेते हैं, मगर छब्बीस व्यक्ति और अड़तालीस लड़के उसी कार्य को दो दिन में पूर्ण कर पाते हैं। कितने दिन में पंद्रह व्यक्ति और बीस लड़के उस कार्य को पूर्ण करेंगे? देखिए ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है और ये पैटर्न भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और अलग भी है। देखिए इसमें क्या है, दो अलग अलग टर्म का जो है इन्वॉल्वमेंट है, मैन भी है, बॉयज़ भी है, लड़के भी है, व्यक्ति भी है। इसमें आपको करना क्या होगा कि दो जो स्टेटमेंट दिया हुआ है उसका हेल्प करके एक जो वैल्यू निकालनी है उस पार्ट को हम सॉल्व करेंगे। इसमें सबसे पहले दिया छः व्यक्ति और आठ लड़के मिलके, छः व्यक्ति को अपन छः मैन और आठ लड़के आठ बॉयज़ लिख देते हैं। ये कितने दिन में कर पाते हैं? इनको मिलके एक कार्य, मान लीजिए ये एक वर्क है, इस वर्क को कुछ भी वर्क हो सकता है, मैंने कहा एक रूम कंस्ट्रक्ट करना ही एक वर्क है। ये वर्क करने में इनको कितने दिन की ज़रूरत पड़ रही है? टेन डेज़ की, दस दिन की, दस दिन की ज़रूरत पड़ रही है। अब दूसरा एक ग्रुप बुलाया है जिसमें हमने देखा है कि छब्बीस मैन है, छब्बीस व्यक्ति है और अड़तालीस लड़के हैं, फोर्टी एट बॉयज़ हैं। ये दो ही दिन में ये काम पूरा कर ले रहे हैं। अब हम लोग हम लोगों ने एक अलग ग्रुप फॉर्म किया है, इसमें मैन और बॉयज़ का जो कंपोजिशन है वो अलग है। अब उसमें क्या होगा देखिए, उसमें यह है कि पंद्रह मैन और बीस बॉयज़ मिलके ये बताना है ये कितने दिन में कार्य को पूरा करेंगे। हम ये दो डाटा का यूज़ करेंगे। कैसे करेंगे ये देखिए, हम हमको जो पहला स्टेटमेंट दिया है और जो दूसरा दिया है उसको इक्वल करेंगे। इक्वल करने के लिए हम इनके दिन को इक्वल करेंगे। जो दस दिन में छः व्यक्ति और आठ बच्चे कार्य पूरा कर रहे हैं, हम देखेंगे कि एक दिन में कितना इनको इनका इंट्रोडक्शन हो जाए कि ये कर ले। अगर मान लीजिए हमने छः के जगह साठ मैन कर दिया और आठ के जगह अस्सी बॉयज़ कर दिए, तो ये काम एक दिन में पूरा हो जाएगा। हमने ये दस को, इन्वर्स रिलेशन होता है, अगर हम डिवाइड करने जाएंगे तो गुणा हो जाएगा और गुणा करने जाएंगे तो डिवाइड हो जाएगा। हमने ऐसा किया कि देखिए आ, आप सीधा अपने विवेक से देख सकते हैं कि अगर हम व्यक्तियों की संख्या और बच्चों की संख्या बढ़ा दें तो कार्य जो है कम समय में पूरा हो जाएगा। एक दिन में ये कार्य पूरा हो जाएगा। अब इस ग्रुप में क्या करेंगे देखिए, दो दिन में जो ये ग्रुप पूरा करता है, हमने ऐसा किया कि हमने देखा एक दिन में इनमें क्या जो चेंजेस लाना है चेंजेस ला दिए तो हो जाएगा। हमने क्या किया, यहाँ दस से गुणा किया तो एक दिन में कार्य निकल गया, यहाँ भी दो से गुणा करेंगे तो एक दिन में कार्य निकल जाएगा। अब ये भी एक दिन में कार्य पूरा कर रहे हैं। अब ये एक साइड इक्वल आ रहा है तो हम इनको इक्वेट कर सकते हैं। इक्वेट करेंगे तो देखेंगे कि क्या वैल्यू आती है। साठ मैन प्लस अस्सी बॉयज़ is equal to बावन मैन बराबर छियानवे बॉयज़। मैन और मैन को एक साइड लिख लीजिए, साठ मैन बराबर साठ मैन माइनस बावन मैन बराबर छियानवे बॉयज़ माइनस अस्सी बॉयज़। साठ से बावन घटा तो आठ मैन, छियानवे से अस्सी घटा तो सोलह बॉयज़।
आठ मैन बराबर सोलह बॉयज़ है, तो एक मैन के बराबर कितने बॉयज़ होंगे, दो बॉयज़ होंगे। अब हम समझ चुके हैं कि एक व्यक्ति की कार्य क्षमता के बराबर दो बच्चों की कार्य क्षमता है। एक आदमी को एक काम में लगाओ या दो बच्चे को लगाओ, एक ही बात है। अब यहाँ पे देखिएगा फिर करना क्या है। करना ये है कि अब यहाँ पे हम दो अलग अलग टर्म मैन और बॉयज़ नहीं रखेंगे, एक ही टर्म में कन्वर्ट करेंगे, चाहे बॉयज़ में चाहे मैन में। हम बॉयज़ में करते हैं क्योंकि बॉयज़ के में करना हमारे लिए इसलिए आसान होगा क्योंकि यहाँ एक की संख्या पता है। अब देखिए अगर एक मैन की जगह हमने दो बॉयज़ को इंट्रोड्यूस कर दिया तो क्या होगा, पंद्रह मैन बन जाएगा तीस बॉयज़, और बीस बॉयज़ का बीस बॉयज़ एज it is लिख दिए। अब हम इनका जो दिन निकालेंगे, इनका मान लीजिए इसको हम ये टोटल को M one by M two is equal to D two by D one का फॉर्मूला यूज़ करके अगर बनाने को गए तो यहाँ पे ये एम वन मान लीजिए और ये डी वन मान लीजिए। अब ये दोनों इक्वेशंस में से एक इक्वेशन का हेल्प ले लिए, मान लीजिए इसका हेल्प ले लिए और इसको हम समझ लिए एम टू और इसको समझ लिए डी टू। अब देखिए यहाँ छः मैन है तो छः मैन के जगह हम इसको भी एक ही टर्म में लाएंगे तो छः गुणा दो बॉयज़ हो जाएगा और ये आठ बॉयज़ का आठ बॉयज़ रहेगा और उसका जो दिन है दस दिन वो हो जाएगा डी टू। अब ये फॉर्मूला क्या था, M one by M two is equal D two by D one. अब पंद्रह दूनी तीस, तीस बीस पचास, पचास बॉयज़। अब उसके बाद वो दिन कितना लेते हैं ये हमको कैलकुलेट करना है, डी वन लिख दिए। यहाँ पे छः दूनी बारह, बारह और आठ बीस बॉयज़, ये कितना दिन लेते हैं इनका इन्वर्स में लिखे तो दस दिन। देखिए सॉल्व करते हैं आगे, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया है, पाँच से दस कैंसिल हो गया, पाँच दूनी दस, दो बचा है, दो बचा है, दो बॉयज़ दो, तो D one is equal to four, मतलब दिन जो आ रहा है चार दिन आ रहा है। देखिए इस प्रश्न को फिर से अच्छे से समझिए। इस प्रश्न में ये था कि एक ही जो है टर्म नहीं है, इसमें मैन भी है बॉयज़ भी है, व्यक्ति बच्चे दोनों हैं। सबसे पहले ये डाटा दिया हुआ था, इसमें ऐसे दिया होगा आपको कुछ अलग दिन दिया होगा, दो अलग अलग डाटा देके आपको पूछा गया होगा तीसरा अलग डाटा। आपको करना यह है कि एक एक दिन का निकालना है। एक एक दिन के निकालने के लिए जो भी अंक है उससे इन दोनों को गुणा कर देना है। अब गुणा करने के बाद एक एक दिन का आ गया तो दोनों को इक्वेट कर देना है। इक्वेट करने के बाद आपको एक साइड में मैन और एक साइड में बॉयज़ आ जाएगा। मैं अब ये देखेंगे कि मैन और बॉयज़ में क्या रिलेशन है, एक और दो का रिलेशन है। अब इसको जो पूछा गया है उसमें पुट करेंगे तो एक बॉयज़, देखिए यहाँ पे एक मैन बराबर दो बॉयज़ हम पुट कर दिए हैं तो ये तीस बॉयज़ बन गया। अब तीस बॉयज़ और बीस बॉयज़ को जोड़े तो पचास बॉयज़ आ गया। अब यहाँ पे उसी तरीके से दोनों में से एक स्टेटमेंट उठाए, ये वाला उठाए, इसमें छः मैन की जगह छः गुणा दो बॉयज़ कर दिए, प्लस एट बॉयज़ कर दिए, सिक्स इंटू टू ट्वेल्व हो गया, ट्वेल्व प्लस एट ट्वेंटी हो गया। अब जो हमारा M one by M two is equal D two by D one उसको यूज़ किए तो हमें दिन निकल गया। ये मत समझिए कि बॉयज़ जो है केवल इक्वेशन बॉयज़ में, हमको एक टर्म में इसमें कन्वर्ट करना ही पड़ेगा, नहीं करेंगे तो ये सवाल क्रैक नहीं हो सकता। एक टर्म में कन्वर्ट करके हम दिन निकाल सकते हैं इस तरीके से। एक नए टाइप के साथ आते हैं, एक जगह एक सौ पचास व्यक्तियों के लिए पंद्रह दिन तक भोजन उपलब्ध है। दस दिन पश्चात पचहत्तर व्यक्ति अगर उस जगह को छोड़कर चले जाते हैं तो कितने दिन ब, तक बचा हुआ भोजन बचे हुए व्यक्तियों के लिए पर्याप्त होगा। देखिए इस क्वेश्चन को आप फील करने की कोशिश कीजिए, क्वेश्चन पूछा क्या है। इसमें यह पूछा है कि एक जगह है जहाँ पे एक सौ पचास व्यक्ति मतलब एक सौ पचास मैन अगर भोजन करने को, मतलब एक सौ पचास व्यक्तियों के लिए कितना भोजन है, कितने दिन तक का भोजन है, पंद्रह दिन तक का भोजन है, इतना भोजन है ना। भोजन की क्वांटिटी अगर देखा जाए कितना यूनिट में, पंद्रह, एक सौ पचास मैन गुणा पंद्रह दिन के यूनिट में। अब इसके बाद आगे ये कहा गया है कि ये जो भोजन रखा हुआ ये रखा हुआ है, उसके बाद क्या हुआ, दस दिन पश्चात, मतलब ये एक सौ पचास मैन दस दिन तक ये भोजन किए ना, इतना भोजन दस दिन तक इतना भोजन किए, कितना लोग, एक सौ पचास मैन दस दिन तक। तो हुआ क्या, उसके बाद कुछ व्यक्ति चले गए। कितने व्यक्ति चले गए, पचहत्तर व्यक्ति चले गए। अगर पचहत्तर व्यक्ति चले गए हैं, ये पंद्रह दिन का भोजन था, ये दस दिन का समाप्त हुआ है, तो पाँच दिन का भोजन बचा हुआ होगा। उस हिसाब से अगर एक सौ पचास मैन खाए, लेकिन मैन चले गए हैं तो दिन में कुछ ना कुछ अंतर आएगा। अब देखिए क्या अंतर आएगा। अब जो भोजन बचा होगा इसमें से इसको घटाइएगा तो कुछ पचहत्तर व्यक्ति चले गए हैं तो पचहत्तर मैन का भोजन बचा होगा। और अब हम दिन के हिसाब से नहीं बता सकते कि कितना दिन बचा होगा, हम मान के चलते हैं एक्स डेज बचा होगा, क्योंकि एक सौ पचास मैन होते तो हम मान लेते कि पाँच दिन का बचा हुआ है, लेकिन एक सौ पचास मैन नहीं है, कुछ व्यक्ति चले गए हैं, पचहत्तर व्यक्ति चले गए हैं, तो कितने दिन का भोजन बचा होगा। अब इस तरीके से देखिए, अगर हम एक साइड में एक सौ पचास गुणा पंद्रह लिख दें तो ये एक सौ पचास लोगों के लिए पंद्रह दिन तक का भोजन हुआ। अब यहाँ पे एक सौ पचास लोग दस दिन तक तो भोजन किए, फिर एक सौ पचास में से पचहत्तर लोग चले गए, अब पचहत्तर लोग बचे हैं, अब वो कितने दिन तक भोजन करेंगे। अब सिंपली हम इसको कैलकुलेट कर लेंगे। यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि हमारे पास जो इक्वेशन है उसको हम ऐसे गुणा करके तो माइनस कर सकते हैं, लेकिन आसान तरीके से ये है कि हम एक कॉमन ले लेते हैं। ये पचहत्तर अंक है, ये एक सौ पचास अंक है, ये एक सौ पचास अंक है। अगर पचहत्तर कॉमन ले ले तो यहाँ पे पचहत्तर से काटिए, यहाँ भी पचहत्तर से काटिए, यहाँ भी पचहत्तर से काटिए, यहाँ एक आ जाएगा, यहाँ दो आ जाएगा, और यहाँ पचहत्तर दूनी डेढ़ सौ, यहाँ भी दो आ जाएगा। अब गुणा कीजिए, दो गुणा पंद्रह तीस, दो गुणा दस बीस प्लस एक्स, एक्स जो है वो दिन है, कितने दिन तक भोजन चलेगा। अब तीस से बीस को माइनस कीजिए, दस दिन तक, दस दिन तक बचा हुआ भोजन चलेगा पचहत्तर व्यक्तियों के लिए। प्रश्न देखते हैं, ए और बी की कार्य क्षमता का अनुपात सात आशारिया तीन है। अगर बी पैंतीस दिन में कार्य को अकेले पूर्ण करता है तो ए उस कार्य को कितने दिन में पूर्ण करेगा। देखिए ये जो प्रश्न है ये कार्य क्षमता का प्रश्न है। कार्य क्षमता मतलब क्या होता है, एफिशिएंसी होता है। जो ज़्यादा एफिशिएंट होगा वो काम को जल्दी ख़त्म करेगा। अगर अनुपात के रूप में दिया गया है ए और बी का कि भाई ए और बी का अनुपात सात अशारिया तीन है, मतलब ए जो है ज़्यादा एक्टिव है बी की तुलना में, तो यहाँ से आप एक बात समझ लीजिए कि इनके दिन का जो अनुपात होगा ये उल्टा होगा, ये क्रॉस होगा। तो ए कम दिन लेगा तीन और बी ज़्यादा दिन लेगा सात, क्योंकि एफिशिएंसी और दिन का रिलेशन इनवर्स होता है, जो ज़्यादा एफिशिएंट होता है वो दिन कम लेता है। अब प्रश्न में आगे देखते हैं, ये कहा गया है कि बी उस कार्य को पैंतीस दिन में पूरा करता है। अगर बी पैंतीस दिन में करेगा मतलब गुणा पाँच, पैंतीस दिन में करेगा क्योंकि ये अनुपात में है, तो ए कितने दिन में करेगा, ए करेगा, यहाँ गुणा पाँच हुआ है तो यहाँ भी गुणा पाँच, पंद्रह दिन में, और ये उत्तर है आपका। के बाद हम पाइप एंड सिस्टर्न, जिसको हम नल व टंकी कहते हैं, उस टॉपिक को देखते हैं वो होता क्या है। देखिए पाइप एंड सिस्टर्न जो टॉपिक है वो एग्जैक्टली सेम है। पाइप का मतलब नल है और सिस्टर्न का मतलब टंकी है। इसमें होता क्या है, इसमें एक पाइप तो टंकी भरता है, ये पाइप है, ये टंकी भर रहा है, मान लीजिए ए है, लेकिन कंडीशन में इस तरीके का होता है, मान लीजिए दो पाइप है, दोनों टंकी भर रहा है, एक ऐसा भी आउटलेट होता है, आउटलेट कहिए या छिद्र छिद्र कहिए, है ना, इस तरीके का, या फिर आउटलेट पाइप कहिए, ये टंकी को खाली करता है। अगर ये पॉजिटिव काम कर रहे हैं तो ये नेगेटिव काम करता है। तो इस तरीके के प्रश्न आएंगे जिसमें आपको कुछ जो काम जो पॉजिटिव काम करने वाले मिलेंगे तो कुछ ऐसे भी होंगे जो नेगेटिव काम करेंगे और पानी को जो है, ये जो आउटलेट है, छिद्र है, इससे पानी को बाहर निकालेंगे। प्रश्न देखते हैं कि नल ए किसी टंकी को छत्तीस मिनट में भर देता है, नल बी उसी टंकी को पैंतालीस मिनट में भर देता है, कितने समय में ए और बी दोनों एक साथ टंकी को भर देंगे। मान लीजिए एक टंकी है, इसको नल ए कितने देर में भर लेता है, छत्तीस मिनट में, ये छत्तीस मिनट में इसे भर लेता है। और नल बी समान टंकी, मान लीजिए यहाँ पे मैंने वही टंकी बना दी है, उसको ये पैंतालीस मिनट में भर पाता है। अब प्रश्न ये है कि अगर ये दोनों नल ओपन हो, ये दोनों नल ओपन हो और इस तरीके की मैंने तीसरी टंकी यहाँ पे लगा दी है सेम साइज़ की, तो ये कितने देर में ये दोनों मिलके इस टंकी को भरेंगे। देखिए अगर ये छत्तीस मिनट और ये पैंतालीस मिनट भरते हैं, सबसे पहला काम क्या होता है, टोटल वर्क निकालना है। टोटल वर्क कैसे निकलता है, ये दोनों के एल सी एम से। छत्तीस और पैंतालीस का एल सी एम कितना होगा, पैंतालीस का गुणनखंड लिखिए, पैंतालीस नब्बे, फिर जोड़िए पैंतालीस, एक सौ पैंतीस, एक सौ अस्सी। हाँ, छत्तीस के टेबल पैंतालीस नहीं जाता, नब्बे छत्तीस दूनी बहत्तर नहीं जाता, एक सौ पैंतीस नहीं जाता, छः के टेबल में आखिर में पाँच आ ही नहीं सकता है। इसका एक सौ अस्सी देखिए, पैंतालीस चौके एक सौ अस्सी, छत्तीस पच्चीस एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी मैंने साइज़ मान लिया टंकी का।
अब देखिए कि जो ए है वो छत्तीस मिनट अगर एक सौ अस्सी काम करता है, टोटल वर्क है ये सब, है ना, तो एक दिन एक मिनट में कितना काम करेगा, एक मिनट में कितना भरेगा, एक मिनट में पाँच यूनिट भरे भरेगा। अगर ये एक सौ अस्सी यूनिट है तो पाँच यूनिट भरेगा। बी एक मिनट में कितना भरेगा, अगर ये पैंतालीस मिनट में एक सौ अस्सी भरता है तो चार यूनिट भरेगा। और ए और बी दोनों अगर मिल जाए, जो एक मिनट में पाँच यूनिट ए और बी एक मिनट में चार यूनिट भरता है, मतलब कुल मिला के नौ यूनिट भरता है, तो एक सौ अस्सी यूनिट कितना देर में भरेगा, बीस मिनट में भरेगा। नौ गुणे बीस एक सौ अस्सी कीजिए, या फिर total work divided by one day work कीजिए, आपको बीस मिनट उत्तर मिल जाएगा। दो नल P और Q क्रमशः बारह तथा सोलह मिनट में टंकी भर देते हैं। अगर दोनों नल एक साथ खुले हों तो P कब बंद किया गया होगा कि टंकी आठ मिनट मिनट पश्चात पूर्ण रूप से भर जाए। देखिए इस प्रश्न में क्या है कि एक नल है P जो अपनी टंकी बारह मिनट में पूरी तरीके से भर देता है, ये टंकी इसने बारह मिनट में भर दी। इसके बाद अगला नल है Q और उसकी क्वांटिटी भी सेम है, एक ही टंकी है, मान लीजिए सोलह मिनट में, मैं अलग ड्रॉ कर रहा हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो, यहाँ पे ड्रॉ कर दिया वही टंकी को, ये सोलह मिनट में भर देता है। अब प्रश्न ये है कि अगर दोनों एक साथ ओपन हो और उसके बाद जो परिस्थिति दी हुई है कि P कब बंद किया गया और Q जो है आठ मिनट तक काम किया, तो दोनों मिल के ये टंकी को आठ मिनट तक जो है चालू रखा गया होगा, आठ मिनट में भर गई है और कितने देर पहले P बंद किया, इस तरीके की परिस्थिति आगे देखेंगे, आगे देखेंगे हम लोग, है ना। ये दो टंकी है। अब देखिए हम लोग टोटल वर्क सबसे पहले निकालते हैं, बारह और सोलह का एल सी एम लेके, बारह सोलह का एल सी एम लेंगे, सोलह बत्तीस अड़तालीस, ठीक है, बारह के टेबल में अड़तालीस आता है, सोलह के टेबल में अड़तालीस आता है, बत्तीस सोलह जो है, बत्तीस तो बारह के टेबल में नहीं आएगा, ठीक है, अड़तालीस टोटल वर्क हो गया, ये अड़तालीस है। अब अगर अड़तालीस यूनिट टंकी बारह मिनट में भरी जाती है तो एक मिनट में कितनी भरी जाती होगी, कुछ चार यूनिट। उस तरीके से ये आ, क्यू एक मिनट में कितना यूनिट भरता होगा, तीन, चार तीन आ गया। अब इसका चार है, एक मिनट में जो भरने का कार्य क्षमता इसका तीन है। अब जो प्रश्न है उसके हिसाब से हम लोग क्या करेंगे, एक लाइन ड्रॉ करेंगे और लाइन में हम लोग देखेंगे कि यहाँ पे जो परिस्थिति है उस हिसाब से क्या है कि Q जो है वो हमेशा कार्य कर रहा है, वो अंतिम तक कार्य कर रहा है। मतलब Q अगर देखा जाए तो पूरा आठ मिनट तक कार्य कर रहा है और आठ मिनट में जाके कहीं ना कहीं टंकी भर जा रही है। आठ मिनट मिनट तक कार्य कर रहा है तो इसका मतलब है Q अगर एक मिनट में तीन कार्य करता है तो कुल मिला के चौबीस वर्क, वो चौबीस कार्य जो है Q करेगा। अगर कार्य अड़तालीस है टोटल और चौबीस Q करेगा, ये Q करेगा, अब ये बताना है कि पी कब बंद की गई हो। पी तब बंद की गई होगी ना जब पी ये अड़तालीस में से चौबीस घटाने पे चौबीस काम पूरा किया होगा। पी को चौबीस काम पूरा करने में कितना मिनट लगेगा? जो पी एक मिनट में चार काम करता है उसको चौबीस काम करने में कितना मिनट लगेगा? छः मिनट लगेगा, क्योंकि वो चौबीस काम अगर देखा जाए जो एक मिनट में चार काम करता है उसको पूर्ण करने के लिए छः मिनट का टाइम लेगा। नल ए किसी टंकी को दस मिनट में भर देता है, नल बी पंद्रह मिनट लगता है, लेकिन छिद्र की वजह से टंकी तीस मिनट में भरता है। अगर छिद्र को पूरी तरह टंकी खाली करनी हो तो कितना समय लगेगा? प्रश्न को समझिए पहले। एक नल है ए, ये पूरी की पूरी टंकी दस मिनट में भर देता है, और जो दूसरा नल है बी, ये पंद्रह मिनट में। अभी देखिए कि ये दोनों नल अपनी जगह तो ठीक है, दो नल के साथ साथ दो नल के साथ साथ एक और जो है वो नल नहीं, वो जो है आउटलेट है, एक तरीके से छिद्र है, ठीक है। अगर ये तीनों मिल जाए तो ये टंकी तीस मिनट में भरती है। हम आगे देखेंगे। मान लीजिए टंकी का जो साइज़ है, जो हम टोटल वर्क डिसाइड करते हैं, वो इनका एल सी एम लेने पे ये देखिए तीस पंद्रह दस है, दस के टेबल में तीस आएगा, पंद्रह के टेबल में तीस आएगा, तो तीस हो गया इसका टोटल वर्क एल सी एम लेने पे कुल कार्य। अब इसके बाद हम ये देखते हैं एक मिनट में ए कितना करता है, तीन कर लेता है, बी कितना करता है, हाँ दो कर लेता है, तीन दो पाँच काम तो ये दोनों मिलके करते हैं। लेकिन जब सी का इंट्रोडक्शन हो जाता है तो एक दिन में कितना काम होता है, एक काम होता है। ये तो बात उल्टी हो गई, एक पर्सन और आ गया तो जो है एक मिनट का काम कम हो गया। जो ए तीन काम करता था, बी दो काम करता था, पांच काम तो यहाँ हो गए, पांच से बढ़ के काम होना चाहिए था, लेकिन ये तो काफ़ी घट के काम हुआ, एक ही काम होता है। इसका मतलब ये है कि सी एक मिनट में माइनस चार काम करता है और ये उल्टा काम करता है, पानी को बाहर निकालने का काम करता है। अब प्रश्न ये है कि सी को अगर टोटल टैंक को खाली करना है तो वो कितना टाइम लेगा, कितना मिनट लेगा। तो अगर ये एक मिनट में चार उल्टा काम कर लेता है और इसको जो है टोटल तीस काम करना है तो ये साढ़े सात मिनट में पूरी टंकी खाली कर देगा। माइनस काम करता है ये, साढ़े सात मिनट में पूरी टंकी खाली कर देगा। प्रश्न देखते हैं, दो नल एक टंकी को क्रमशः दो घंटे तथा तीन घंटे में भर सकते हैं। यदि दोनों नल एक साथ खोल दिए जाएं तो टंकी भरने में कितना समय लगेगा। देखिए दो नल है, मान लीजिए पहला नल ए है जो कितने घंटे में, दो घंटे में भरता है, टू आवर्स में, बी थ्री आवर्स में, और पूछा गया है कि दोनों एक साथ मिल जाए तो कितने घंटे लगेंगे। अब ये हम कैलकुलेट करके निकालेंगे। मान लीजिए हम डिसाइड करते हैं कि भाई टोटल वर्क कितना है, जो है एल सी एम लेके दो और तीन का एल सी एम छः आया, तो मान के चले इसमें छः यूनिट पानी है। दो घंटे में छः काम करता है तो एक घंटे में कितना करता होगा, तीन करता होगा।
तीन घंटे में छः काम करता है तो एक घंटे में दो करता होगा। ये जो ए है एक घंटे में तीन काम करता है और बी एक घंटे में दो काम करता है। अब ये बताना ये दोनों मिल जाए तो ये छः काम कितने देर में पूरा होगा। छः काम पूरा करने के लिए इनका वन डे का वर्क तीन plus sorry one hour work कितना, तीन प्लस दो पाँच, इतने आवर्स में ये कार्य पूरा करेंगे। इसको थोड़ा और सॉल्व कीजिएगा, पाँच से डिवाइड कीजिए एक आएगा। अब आपके पास रिमाइंडर एक रहेगा, यहाँ पाँच रहेगा, मतलब एक घंटा प्लस एक बटा पाँच घंटा। अब इसको अगर आपको मिनट में देखना है कैसे ये मिनट निकलता है तो देखिए आपको नीचे वाला अंक को साठ बनाना है तो ऊपर वाला अंक जो भी आएगा वो मिनट में हो जाएगा, क्योंकि ये नीचे साठ बन जाएगा। अभी देखिए पाँच को साठ बनाने के लिए गुणा गुणा बारह कीजिएगा, इसको भी गुणा बारह कर दीजिए, तो कुल मिला के ये हो जाएगा one hours twelve minutes. Time and work का एक क्वेश्चन है जो एग्जाम में आया हुआ है, उसको देखते हैं हम लोग। एक छात्रावास में पचास छात्रों के लिए पैंतालीस दिन की भोजन सामग्री है, तो ये सामग्री पचास पचहत्तर छात्रों के लिए कितने समय तक पर्याप्त होगी? समझने की, फील करने की कोशिश करते हैं। एक छात्रावास है, इसमें कितने छात्रों के लिए? पचास छात्रों के लिए, फिफ्टी स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है, फिफ्टी स्टूडेंट्स, पचास छात्र। और कितने दिन का भोजन है? पैंतालीस दिन का, मतलब फोर्टी फाइव डेज का इतना भोजन है यहाँ पे। अब आगे ये परिस्थिति है कि बोला गया है कि यही भोजन, अगर यही भोजन कितने लोगों को करना है, पचहत्तर छात्रों को करना है, तो कितने दिन में ये दिन तक ये भोजन जो है समाप्त नहीं होगा। अब इस परिस्थिति में जब भोजन एक बराबर है तो हम क्या करेंगे, देखिए सिंपली ये वैल्यू को हम यहाँ पे लिखते हैं fifty into forty five is equal to seventy five into x. ये फोर्टी फाइव है, ये सेवेंटी फाइव है, पंद्रह से डिवाइड करने से डिवाइड हो जाएगा। चलिए पाँच से करते हैं, पाँच दम पचास, उसके बाद पाँच पंद्रह पचहत्तर, पाँच दिया पंद्रह, पाँच दूनी दस, पाँच चार नौ है, ये तीन से विभाजित होगा नियम के अनुसार, तीन एकम तीन, तीन पंद्रह पैंतालीस। अब यहाँ पंद्रह बचा, यहाँ दो बचा, पंद्रह गुणे दो किए तीस हुआ, तो कुल मिला के कितना दिन तक ये भोजन पर्याप्त रहेगा, तीस दिन तक। इसके पश्चात हम कार्य और मजदूरी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन देखेंगे, जिसे हम इंग्लिश में वर्क एंड वेजेस कहते हैं। इसमें एक साधारण सी बात है, जो ज़्यादा एफिशिएंट होगा उसको कम दिन लगेगा और जो ज़्यादा एफिशिएंट होगा उसको ज़्यादा मनी मिलेगा। यहाँ पे ये इन्वर्स है, यहाँ डायरेक्ट है, है ना। अभी आप यहाँ से समझ जाइए कि रिलेशनशिप क्या होता है, ज़्यादा एफिशिएंट ज़्यादा मनी, ज़्यादा एफिशिएंट कम दिन कार्य। प्रश्न देखेंगे इसके बाद। राम, श्याम और हरि एक कार्य को क्रमशः तीस, पैंतालीस और साठ दिन में कर सकते हैं। यदि वे मिलकर उस कार्य को करके अठहत्तर सौ रुपये कमाते हैं तब राम को क्या धनराशि मिलेगी। मैंने अभी बताया है कि जो दिन रहता है उसके साथ एफिशिएंसी का अनुपात इनवर्स रहता है।
अगर एफिशिएंसी का अनुपात इनवर्स है तो इसका मतलब ये है कि एफिशिएंसी और मनी जो होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। इसको इस तरीके से लिखिए या फिर इस तरीके से लिखिए, बात आपके लिए एक ही है। मैंने इसको रेसिप्रोकल कर दिया, अब ये दोनों को जो है इस तरीके से लिख लिया। अब देखिए जो राम और श्याम, राम श्याम और हरि है वो कितने दिन में कार्य पूरा करते हैं। राम करता है कितने दिन में, तीस दिन में, श्याम पैंतालीस और हरि साठ। इनका अनुपात आपको वो निकालना होगा और आगे चल के आपको जो है उत्तर मिल जाएगा। इसको और रिड्यूस कीजिए, पंद्रह से कैंसिल कीजिए, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह तीन पैंतालीस, पंद्रह चौक साठ। अब इसका रेसिप्रोकल निकालिए, दिन और एफिशिएंसी जो होता है वो वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, इसलिए इसका उल्टा निकालिए। दो के जगह पे आप तीन गुणे चार कीजिए बारह, तीन के जगह पे दो गुणे चार कीजिए आठ, और चार के जगह में दो गुणे तीन कीजिए छः। इस तरीके से आप रेसिप्रोकल निकाल सकते हैं, या फिर एल सी एम लेके भी इस तरीके से one by two, one by three और वन बाई फोर निकालिएगा, बारह एल सी एम आएगा। बारह से आप लोग देखिएगा कि डिवाइड करने में यहाँ पे छः अनुपात चार अनुपात तीन आता है और इस तरीके से बना सकते हैं। इसको और रिड्यूस कीजिए, दो से कैंसिल कीजिए, छः चार और तीन, कुल मिला के कितना हो गया, छः चार दस तीन तेरह। अब यहाँ से ये बात समझ लीजिए आप कि अगर इनके पास तेरह रुपये होते हैं, इनके पास कितने रुपए होते हैं, तेरह रुपये होते, तो राम को छः मिलता, श्याम को चार मिलता और हरि को तीन मिलता। लेकिन है कितने, अठहत्तर सौ। तेरह से अठहत्तर सौ जाने में गुणा छः सौ लगता है, तो यहाँ पे भी गुणा छः सौ कर दीजिए तो आपको मनी का रेशियो मिल जाएगा। छः गुणे छः छत्तीस सौ, चार गुणे छः चौबीस सौ, तीन गुणे छः अठारह सौ। अब प्रश्न में पूछा गया था राम को क्या धनराशि मिलेगी, राम को छत्तीस सौ रुपये धनराशि मिलेगी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। देखिए इतना जो मैं बड़े रूप में आपको समझा रहा हूँ, आपको वहाँ पे इतना बड़े रूप में नहीं लिखना है, नहीं वहाँ पे कैलकुलेट करना है। जितना आप छोटा लिखिएगा उतना आपके परीक्षा के लिए बेहतर होगा। यहाँ पे ऐसा है कि आपको शॉर्ट ट्रिक ना लगे, ज़्यादा कंसेप्ट आप मिस ना करें, आपको ऐसा ना लगे कि बहुत ही कम समय में समझाया गया है, इसीलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको व्यापक रूप में समझाऊँ हर चीज़ को। और एक बात याद रखिएगा, कंपटीशन निकालने के लिए ये जो इंक है ये कम लगे, थिंक विदाउट इंक, ठीक है। जितना आप इंक यूज़ कम कीजिएगा उतना ही आपके कंपटीशन को क्लियर करने का जो परसेंटेज रहेगा वो ज़्यादा रहेगा, प्रोबेबिलिटी ज़्यादा रहेगा। अगला प्रश्न देखते हैं। ए, बी और सी किसी कार्य को क्रमशः छः, आठ एवं बारह दिनों में पूरा कर सकते हैं। तीनों मिलकर कार्य पूरा करते हैं, इसका रुपए तेरह सौ पचास मिलता है, उस राशि में बी को कितना मिलेगा, है ना। उसी तरीके का प्रश्न है। दिन एफिशिएंसी इन्वर्स होती है, ये बात आप समझ के रखिएगा। उसके बाद मनी, यहाँ पे ए का, बी का और सी का दिन का जो है रेशियो लिख लेते हैं। ए का कितना है, ए कितने दिन में कार्य पूरा करता है? छः, बी आठ और सी बारह। इसका मतलब क्या है कि इसको और रिड्यूस करिए, दो तीन चार और छः। अब इसका रेसिप्रोकल निकालना है तो ये दोनों को गुणा कीजिए, छः चौक चौबीस। अब इसका निकालना है तो ये दोनों को तीन छक्के अठारह। अब इसका निकालना है तो ये दोनों को तीन चौक बारह। अब इसको और रिड्यूस कर लीजिए, और रिड्यूस करने के लिए किससे कैंसिल कीजिएगा, पहले दो से कर लीजिए, बारह नौ छः। हम देख पा रहे हैं तीन से भी होगा, तीन से कर लीजिए, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, तीन चौक बारह। अब इसकी एफिशिएंसी चार तीन और दो है, कुल मिला के चार तीन सात दो नौ। अगर नौ रुपये होते तो इसको चार मिलता है, इसको तीन मिलता है, इसको दो मिलता है, लेकिन रुपए कितने हैं? रुपए हैं तेरह सौ पचास। आप गुणा जब कीजिएगा तेरह सौ पचास, आप ये एक सौ पैंतीस नंबर या नौ नंबर देख के आप समझ जाइए कि यहाँ पे पंद्रह गुणे नौ एक सौ पैंतीस होता है। या फिर आपको अगर बहुत डिफिकल्ट है तो तेरह सौ पचास को नौ से डिवाइड कीजिए, नौ एकम नौ, चार पे नौ पचे पैंतालीस शून्य, तो आपको एक सौ पचास मिल जाएगा। यहाँ पे गुना एक सौ पचास कर लीजिए। अगर यहाँ गुना एक सौ पचास हो रहा है, रकम हमें इस तरीके से इस रिलेशन में बढ़ा रहे हैं, तो हर जगह गुना एक सौ पचास कर लीजिए, आपको जिसकी भी वैल्यू निकालनी है वो वैल्यू आपको मिल जाएगी आसानी से। पूछा गया था कि बी को कितनी राशि मिलेगी, बी को साढ़े चार सौ रुपये मिलेगी। अगला प्रश्न देखते हैं। ए किसी कार्य को छः दिनों में संपन्न करता है एवं बी उसे मात्र पाँच दिनों में। एक काम का ठेका दो सौ बीस रुपये का है, बी को कितने रुपए मिलेंगे यदि दोनों मिलकर कार्य करें। देखिए इस प्रश्न में क्या है, आपको सिमिलरली जैसे आप प्रीवियस क्वेश्चंस में कर रहे हो वैसे ही करना है। डेज मतलब दिन, एफिशिएंसी मतलब कार्य क्षमता और मनी मतलब धन। ए अगर कार्य को छः दिन में पूरा करता है और बी उसी कार्य को पाँच दिन में पूरा करता है तो रेसिप्रोकल कितना होगा, दो ही टर्म है इसलिए क्रॉस हो जाएगा पाँच छः। अगर ग्यारह रुपये धन होता तो ए को कितना मिलता, पाँच मिलता, बी को छः मिलता, लेकिन धन कितना है दो सौ बीस। ग्यारह से दो सौ बीस की ओर जाने में गुना बीस करना होगा, तो आप यहाँ भी गुना बीस कर दीजिए दोनों जगह, तो ए को कितना धन मिलेगा सौ और बी को एक सौ बीस रुपये। इसी प्रश्न के साथ आज का क्लास समाप्त करते हैं। Thank you friends.
C G P S C की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।